सब्सक्राइब करिए द इंडियन मशीनिस्ट चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं विश्वजीत कुमार आप सबका स्वागत करता हूं द इंडियन मशीनिस्ट चैनल पे। 17 दिसंबर 1903 को जब पहली बार एयर फ्लाइट्स का इस्तेमाल किया गया राइट्स ब्रदर के द्वारा, तब से 115 साल के बाद आज भी बहुत ज़्यादा चेंजेस उसमें प्रिंसिपली नहीं किया जा सका है। हाँ, टेक्नोलॉजी वाइज या कहें इलेक्ट्रॉनिक्स वाइज उसमें काफ़ी डेवलपमेंट्स हुए, बट उसका जो बेसिक प्रिंसिपल है कि जैसे उसमें जो thrust का इस्तेमाल किया जाता है उसको लिफ्ट प्रदान करने के लिए, उसके लिए जो इंजन्स का इस्तेमाल किया जाता है या तो वह प्रोपेलर टाइप का इस्तेमाल होता है या फिर टरबाइन टाइप का होता है। और आज भी तकरीबन वैसी इंजन्स का इस्तेमाल किया जा रहा हो, उसमें ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं आया है। लेकिन क्या आप कभी यह सोच सकते हैं कि एक बच्चा जिसने कि कोई एक साईफाई फिल्म देखी हो और उसको एक मोटिवेशन मिला हो उससे कि वैसी कोई फ्लाइट बनाया जाए जैसा कि स्टार वॉर्स या स्टार ट्रेक सीरीज में इस्तेमाल किया गया, जो कि एक ब्लू धुएं को छोड़ते हुए साइलेंटली उड़ती हो। जी हाँ, ऐसे ही कुछ हुआ है स्टीफन ब्रैड के साथ, जिन्होंने कि स्टार ट्रेक और स्टार वॉर्स मूवी को देख के एक इंस्पिरेशन ली और एक ऐसा एयर फ्लाइट का ट्रायल किया है जिसमें कि किसी भी प्रकार के इंजन का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा और जो कि साइलेंटली उड़ सकता है। तो आइए इस रिपोर्ट को डिटेल में समझते हैं। तो जैसा कि आप इस ड्राइंग में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये जो है ये दो इलेक्ट्रोड्स है। इस इलेक्ट्रोड को हम एमिटर बोलते हैं और इस इलेक्ट्रोड को हम कलेक्टर बोलते हैं। अब ये जो दो इलेक्ट्रोड्स का हम इस्तेमाल करते हैं, ये जिस प्रोसेस के थ्रू हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम Corona effect बोलते हैं। तो इस इफेक्ट का हम इस्तेमाल इस प्रोसेस के दौरान करते हैं। अब इसमें होता क्या है कि चूंकि यह जो है यह एक थिन वायर होता है, ठीक है, और ये जो है एक थिक वायर होता है, लेकिन ये थिक वायर जो है ये अलग शेप में भी हो सकता है। तो अब इसमें होता क्या है कि इसको जो है इसको प्लस ट्वेंटी थाउजेंड वोल्ट का सप्लाई किया जाता है और जो एमिटर है, और जो कलेक्टर है इसको हम माइनस ट्वेंटी थाउजेंड वोल्ट का सप्लाई देते हैं। और इसमें जो हम बैटरी का इस्तेमाल करते हैं वह बैटरी है लिथियम पॉलीमर बैटरी। तो ये जो बैटरी है यह इसके साथ में एक स्टेप अप वोल्टेज रेगुलेटर का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि इसके द्वारा जो वोल्टेज है उसको तकरीबन 40,000 वोल्ट तक बढ़ाता है। तो इसका अब प्रोसेस क्या होता है कि इसमें चूंकि 20,000 वोल्ट का पॉजिटिव सप्लाई होता है, तो जो एटमॉस्फेयर में हमारे नाइट्रोजन आयन्स होते हैं वो क्या होता है, इसके तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उनका जो इलेक्ट्रॉन्स होता है वो उसमें से निकल के ये क्या करता है, उनका नाइट्रोजन आयंस में से इलेक्ट्रॉन को निकाल लेता है। और उसके बाद होता क्या है, चूंकि ये एक पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है, तो इनके बीच में एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है। तो उस मैग्नेटिक फील्ड के वजह से ये जो बचे हुए नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स होते हैं, जो कि अब उनका इलेक्ट्रॉन निकल गया और ये पॉजिटिवली चार्ज होते हैं, तो ये क्या करते हैं कि हमारे जो कलेक्टर है जो कि माइनस ट्वेंटी थाउजेंड वोल्ट का जिसके अंदर सप्लाई दिया जाता है, तो उसके तरफ में ये फ्लो करने लगते हैं, उसके तरफ में ये अट्रैक्ट होते हैं। और इस दौरान ये क्या है कि जो हमारा रास्ते में न्यूट्रल आयन्स जो कि एयर में ऑलरेडी मौजूद हैं उनके साथ में टकराते हैं और उसको क्या करते हैं कि ये जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स है, मान लीजिए कि ये इसके साथ में ऐसे टकराएगा तो ये इस डायरेक्शन में ये मूव करने लगेंगे और उस वजह से क्या होगा कि वो यहाँ से पास करके और इधर के तरफ निकलने लगते हैं। तो ये एक चीज़ हो गई। दूसरा क्या होता है कि जब ये यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे वो इसके साथ में इनका जो नेगेटिव चार्ज होता है वह इस यह उसमें से निकाल लेता है, तो इसके भी जो न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स होते हैं वो यहाँ से जाने लगते हैं, मूव करने लगते हैं। तो ये दोनों मिला के यहाँ पे एक thrust क्रिएट करते हैं और वो thrust क्या करता है कि इसको लिफ्ट प्रदान करता है, इस डायरेक्शन में इसको एक लिफ्ट मिलता है और वह लिफ्ट उसको सफिशिएंट होता है जो फ्लाइट होता है उसको टेक ऑफ करने के लिए या फिर एयर में सस्टेन करने के लिए। फिलहाल तो इसका ट्रायल सिर्फ एयर में सस्टेन करने के लिए किया गया और इसको मैकेनिकली एक thrust प्रोवाइड करके लिफ्ट कराया गया था। तो इसमें हमारा जो अभी thrust डेंसिटी है वो तकरीबन 300 गुना कम है, जो कि हमारा एक रेगुलर एयरलाइनर के लिए ज़रूरत होती है thrust प्रदान करने के लिए या लिफ्ट देने के लिए। तो इस डायरेक्शन में अभी काफ़ी काम करना बाकी है, तो इसमें अभी काफ़ी समय लग सकता है इसको डेवलपमेंट के लिए। और दूसरी चीज़ ये है कि जो यहाँ पे ये बैटरी इस्तेमाल किया गया, इस बैटरी का जो एनर्जी को इस्तेमाल किया गया है इसको चार्ज करने के लिए, उसका तकरीबन यह सिर्फ अभी 2.6% ही यूटिलाइज कर पाया है, जो कि बैटरी का चार्ज इसने इस्तेमाल किया है। तो यह भी अभी काफ़ी ज़्यादा इस डायरेक्शन में अभी आगे बढ़ने की ज़रूरत है। और यह जो फ्लाइट है तकरीबन 60 मीटर का डिस्टेंस को ट्रैवल किया था, जो कि 9 से 10 सेकंड की ड्यूरेशन है उसमें इसको चलाया गया था। और उस दौरान यह जो है तकरीबन 17 किलोमीटर पर आवर का स्पीड से चल रहा था और इसका जो वेट है वो तकरीबन 2.5 केजी है।
और इसका जो विंग का साइज था वो तकरीबन 5 मीटर था। तो हो सकता है कि बहुत जल्द हम ड्रोन्स देखें जो कि इस प्रिंसिपल पे काम करें शॉर्टर टाइम स्पैन में, डेफिनेटली लॉन्गर टाइम स्पैन में हो सकता है 20-30 साल पीरियड में हमें ऐसे फ्लाइट्स भी देखने मिले जो कि इस प्रिंसिपल का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो द इंडियन मशीनिस्ट चैनल के पेज को ज़रूर फॉलो करें और लाइक करें। धन्यवाद। Have a nice day.